दोनों में ये फ़र्क है कि आज मैं एक जो मूर्ति पे, मूर्ति पूजा को ना करते हुए मैं एक विचारों की, जो विचारों की पूजा करती हूँ। मैं विचार लेती हूँ बाबा साहब से, साहू जी महाराज से और जितने भी हमारे बुद्धिजीवी हुए हैं उनको मैं प्रॉपर पढ़ती हूँ और उनको
हिंदू लोग इस बात का खंडन करते हैं कि पहले गणेश की मूर्ति पूजा करते थे, अब बुद्ध की मूर्ति मूर्ति पूजा करते हैं, तो पाखंड तो वहीं रहा। साथियों नमस्कार, मैं हूं मनोज अंतानी और आप देख रहे हैं बहुजन सोशल मीडिया। मेरे साथ मीनाक्षी हैं। अभी मंच पर उन्होंने एक वक्तव्य दिया। आज दिल्ली कैंट में एक कार्यक्रम में महिलाओं को लेकर प्रथम सत्र जो है वो महिलाओं का, महिलाओं द्वारा उद्घाटन किया गया है और महिला ही मंच पर है और महिला ही वक्ता है उसमें। मीनाक्षी, क्या लगता है जो वर्तमान स्थिति है देश की, उसमें बहुजन महिलाओं को आप कहाँ पर देखती हैं?
बहुजन महिलाएं एक तो शोषित में सबसे ज़्यादा शोषित हैं, क्योंकि वो क्या है कि एससी में एक और एससी है, एससी पर जो अत्याचार होते हैं और महिला होना उसके ऊपर वो ज़्यादा है।
जी। जी।
क्योंकि आज अगर हम सिनेरियो देखें तो हम देख सकते हैं कि मणिपुर में जो हिंसा हुई है उस पर अभी तक हमारे केंद्र सरकार ने कोई संज्ञान नहीं लिया है।
जी।
जिस तरह से मोदी जी हर चीज़ में इतने एग्रेसिव होकर बोलते हैं, उन्होंने ना तो लोकसभा में इसके बारे में कोई चर्चा होने दी है। और जो ये शर्मसार घटना हुई है उसकी मैं निंदा करती हूँ और ऐसा भविष्य में ना हो उसके लिए हमारे मीडिया का भी सहयोग हमारे पास होना चाहिए, क्योंकि मीडिया ने भी इसमें काफ़ी देरी की है।
मीनाक्षी, क्या लगता है जैसे हाथरस का मामला हुआ, लखीमपुर खीरी का मामला हुआ, कानपुर का मामला हुआ, लगातार महिलाएं टारगेट पर हैं और उसमें भी दलित महिलाएं, और जैसे कि राजस्थान में दुनिया भर के केस निकल कर आ रहे हैं, जयपुर से मामले निकल कर आ रहे हैं, तो महिलाओं के साथ साथ और वो भी दलित महिलाओं के साथ साथ इस तरह के जो लोग जातीय उत्पीड़न कर रहे हैं या उनके साथ जो दुराचार कर रहे हैं, उसमें लगातार बढ़ोतरी हो रही है, तो टारगेट बहुजन महिलाएं क्यों है?
सर, बहुजन महिलाएं एक सॉफ्ट टारगेट है, इसलिए उन पर ज़्यादा अत्याचार हो रहे हैं। और जो हमारी भावी सरकार है, बीजेपी सरकार, वो हिंदुओं के ज़्यादा पक्षधर है।
जी। जी।
वो एससी को एक तरह से नेग्लेक्ट करती है। जितने भी लोग इस केस में फंसते हैं, जो रेप पीड़िता आप उन्नाव में देखते हैं, तो उनको भी कोई आ, मतलब आप उन पे मुकदमा चला लेकिन उन पे कोई कार्रवाई नहीं हुई, ना उनको सज़ा मिली है।
जी।
ऐसा पहले से भी चलता आ रहा है और अब अब भी चलता आ रहा है, क्योंकि जो महि जो भावी सरकार है वो नहीं चाहती कि जो महिलाएं हैं वो सुरक्षित रहें ज़्यादा।
ये कौन हिंदू हैं जब भी पकड़े जाते हैं तो पता चलता है कि ओबीसी का है कोई, कोई एसटी का है, इस तरीके से मामले बहुत कम मामलों में पता चलता है कि कोई ब्राह्मण समाज से है या राजपूत समाज से। मोस्टली जो बैकवर्ड जो कैटेगरी है वो इस मामले में फंसती हुई नजर आती है।
सर, बैकवर्ड कैटेगरी खुद को हिंदू मानने लगी है, क्योंकि जो हिंदू राष्ट्र का सपना है उसको सिर्फ ब्राह्मण अकेले पूरा नहीं कर सकता, उसके लिए उन्हें ओबीसी का समर्थन चाहिए होता है।
हम्म। जी।
तो ओबीसी को समर्थन दे रहे हैं ये, क्योंकि ओबीसी इनके लिए झंडे उठाने का काम करता है।
जी। जी।
ब्राह्मण कभी भी झंडे नहीं उठाता, ब्राह्मण ऐसे लोगों को तैयार करता है जो उनके लिए झंडे उठाए, और ओबीसी उनका एक टारगेट है।
जी। क्या लगता है कि मतलब ओबीसी समाज को हम समझा पाएंगे, अपने पाले में ला पाएंगे? क्योंकि बाबा साहब ने जो बहुजन समाज की परिकल्पना की थी उसमें S C S T O B C सभी को लेकर की थी।
सर ओबीसी लोग ये ज़्यादातर ओबीसी लोग बाबा साहब को ना सिर्फ एससी लोगों का नेता मानते हैं।
जी।
उन्होंने कभी ओबीसी लोगों ने उन्हें अपना नेता स्वीकार नहीं किया, जबकि बाबा साहब सिर्फ एससी नेता ना होने के बावजूद वो एससी, एसटी, माइनॉरिटी सबके लिए उन्होंने बराबर काम किया है, चाहे वो मुस्लिम समुदाय हो, सबके बराबर हक की बात की है। हम कोशिश करेंगे आने वाले समय में कि हम ओबीसी को अपने पाले में ला पाए, उनको समझा पाए कि वो एक तरह से टारगेट किए जा रहे हैं ब्राह्मणों के द्वारा।
जी। एक तरफ वो महिलाएं हैं जो आज मंच पर भी हैं, उद्घाटन करता भी हैं, मंच को संभाल भी रही हैं और मंच पर बैठी भी हैं। दूसरी तरफ वो महिलाएं हैं जिनको बड़ा अच्छा लगता है, कोई उनको खाली प्लॉट कहता है, रजिस्ट्री वाला कहता है, लाखों की संख्या में बाबा के डेरों में जा रही हैं।
सर सबसे पहले ना शिक्षा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना शिक्षा के आप आम्बड़ जो आडंबरवाद है उससे नहीं निकल सकते।
जी। जी।
क्योंकि आप अगर मेरी बात की जाए, मेरे जन्म जो है गुड़गांव में हुआ है, जो गुड़गांव में चौगानन माता का मंदिर आपने सुना होगा, वहाँ बलि पूजा होती है।
जी। जी।
मेरा भी ऐसा ही स्ट्रक्चर रहा है फैमिली का, मैं भी पूजा करती थी, मैंने भी व्रत रखे हुए हैं, मैं भी मानती थी कि भाई भगवान होते हैं, लेकिन हाँ मैंने सो अच्छे पति के लिए नहीं, लेकिन ऐसे कोई बता देता है कि ये व्रत रखने चाहिए, क्योंकि उसे हमने कसौटी विज्ञान की कसौटी पर नहीं उतारा।
अच्छा। अच्छा, सोमवार के व्रत रखे अच्छे पति के लिए? हाँ हाँ हाँ। जी।
लेकिन जैसे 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 धीरे धीरे शिक्षा की तरफ गए तो शिक्षा, जब इंसान शिक्षित होता है तो हर चीज़ को विज्ञान की कसौटी पर उतारना शुरू करता है। तो उन महिलाओं को हम नहीं कह सकते कि
तो दोनों जीवन में जो पहले आप आडंबर वाला जीवन जी रही थी और वर्तमान में आप अंबेडकरी जीवन जी रही हैं, दोनों में क्या फर्क नजर आता है?
दोनों में ये फ़र्क है कि आज मैं एक जो मूर्ति पे, मूर्ति पूजा को ना करते हुए मैं एक विचारों की, जो विचारों की पूजा करती हूँ। मैं विचार लेती हूँ बाबा साहब से, साहू जी महाराज से, और जितने भी हमारे बुद्धिजीवी हुए हैं उनको मैं प्रॉपर पढ़ती हूँ। और उनको
हिंदू लोग इस बात का खंडन करते हैं कि पहले गणेश की मूर्ति पूजा करते थे, अब बुद्ध की मूर्ति मूर्ति पूजा करते हैं, तो पाखंड तो वहीं रहा।
हम बुद्ध की पूजा नहीं करते, हम उनके विचारों की पूजा करते हैं, हम उनके विचारों को अपने आचरण में लाते हैं।
जी।
पूजा करने का मतलब ये नहीं है कि आप उनके आगे अगरबत्ती लगाओ या उनके लिए भूखे रहो या उन पे कोई जल चढ़ाओ।
जी।
पूजा का मतलब है कि आप उनके विचारों से प्रेरित होकर उनके विचारों को अपने अंदर धारण करो।
जी।
जो आपको शीलता, शील आचरण है उसको आप अपने।
तो क्या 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 संदेश देना चाहेंगी आपके जैसी लाखों महिलाओं को जो आज भी आडंबर और पाखंड में फंसी हैं?
मैं उनसे ये कहना चाहूँगी, आप मंदिरों के आगे भटकने से अच्छा आप किताबों का रास्ता अपनाएं, क्योंकि बाबा साहब कहते थे कि अगर आपको अमीरी का रास्ता चाहिए तो वो किताबों से होकर गुजरता है।
जी।
अगर आपको एक अच्छे जीवन की परिकल्पना करना चाहते हैं तो आपको शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है। और शिक्षित होने का मतलब ये नहीं है कि अगर महिलाएं ये सोचती है कि सिर्फ किताबें पढ़ने से शिक्षित होते हैं, नहीं, आप अगर विचारों को भी ग्रहण करें तो भी आप शिक्षित हैं।
आप शिक्षा की बात कर रही हैं, महिलाएं व्रत रख रही करवा चौथ का, पति की लंबी आयु का,
तो फिर पुरुष क्यों नहीं रखते?
जी।
पुरुषों को भी जब अमिताभ बच्चन ने रखा है, लेकिन जितने हमारे ऐसी लोग हैं, जो ओबीसी लोग हैं, उनको भी उनको भी व्रत रखना चाहिए।
अमिताभ बच्चन ने रखा था। जी, थोड़ा पीछे धूप में खड़ी है। जी। जी।
क्योंकि अगर हम हिंदू धर्म की बात करें, हिंदू धर्म कहता है कि ये मेरी अर्धांगिनी है है ना, आधा हिस्सा है मेरा।
जी।
तो जब वो आधा हिस्सा आपके लिए व्रत रख सकता है तो आप भी उसके लिए व्रत रख सकते हो।
जी।
हमारा मतलब विष्णु भगवान तो क्या करते हैं, लक्ष्मी जी को पैरों की तरफ बिठाते हैं, जबकि पैरों की तरफ बिठाने का मतलब है कि आप उनको क्षीण समझ रहे हो, आप उनको बराबरी का दर्जा दो, उनको साथ बिठाओ।
जी।
जैसे बाबा साहब ने अपनी पत्नी को साथ लेके चले हैं, जैसे ज्योतिबा फुले अपनी पत्नी को साथ लेके चले, बराबरी की अगर बात करें तो वो आप अम्बेडकरवादी जो विचारधारा है उसमें आप बराबरी देखते हैं।
जी। मतलब बराबरी आप यहाँ देखना चाह रहे हैं कि वो मणिपुर के अंदर जिस तरीके से लड़कियों को नंगा घुमाया गया, आप इस तरह की बराबरी चाह रहे हैं कि आने वाले समय में महिलाएं पुरुषों को नंगा घुमाएं?
नहीं नहीं नहीं, मेरा मतलब इससे नहीं है कि अगर, क्योंकि व्यवहार हमेशा अच्छा होना चाहिए, वो चाहे वो महिला के साथ हो चाहे वो पुरुष के साथ हो।
जी। जी।
लेकिन पुरुष महिलाओं को सॉफ्ट टारगेट समझा जाता है कि अगर आप उनका दुपट्टा उतार लेंगे तो उनकी बेइज्जती हो जाएगी।
जी।
ऐसे में और जो मतलब आदमी है उसको अगर हमारे भारत देश में देखा जाए तो सारी गालियाँ माँ बहनों पर होती हैं। क्यों माँ बहनें इतना सॉफ्ट टारगेट है?
जी।
क्योंकि माँ बहनों की गालियाँ उनको लगती हैं। आप पुरुषों की गालियाँ दो, किसी की भाई की गालियाँ दो, किसी की बाप की गालियाँ दो, आ, तो इसलिए महिलाओं को आप टारगेट ना करो, वो पहले से शोषित है और इतने सालों से शोषित हो ही जा रही है। तो अगर आज ये घटना होती है, बैंडिट क्वीन ने कितने साल पहले की जिन ठाकुरों को मारा था, उस उन ठाकुरों को बाइज्जत रिहा कर दिया गया, वो भी चोरी चुपके।
जी। जी। जी।
आप ये समझ रहे हो कि मणिपुर में जो हिंसा हुई है उसके लिए सरकार आवाज़ नहीं उठा रही, केंद्र सरकार नहीं चाहती कि इसका लोकसभा में इस पर चर्चा हो, सांसद बाहर बैठे हुए हैं, हमारी तो अभिव्यक्ति की आज़ादी भी छीन रहे हैं।
जी। छीन रहे हैं सरकार। जी।
और ज़्यादातर मीडिया जो अपने आप को मीडिया कहते हैं वो ज़्यादातर बिकाऊ हो चुके हैं। वो जो हमारा मतलब स्तंभ कहा जाता था, चौथा स्तंभ, वो हमारा पूरी तरह हिल चुका है। और जो हमें आम जनता को जो जानकारी मिलती है वो वैसी मिलती है जैसी केंद्र सरकार सुनाना चाहते हैं।
वो दिखाना चाहते हैं। जी।
हमारे आगे मतलब एक ऐसा होता है ना, इल्यूजन क्रिएट किया है, इल्यूजन क्रिएट किया है कि ये सच्चाई है।
जी।
जो सारी आ, मतलब न्यूज़ है वो ऐसे दिखाई जाती है जो मोदी को, मोदी की या तो बड़ाई हो या।